What we use to cook our food? हम तरह तरह की चीजे खाते हैं. कुछ चीजों को हम कच्चा खाते हैं. जैसे सेब, केला, गाजर और खीरा. और कुछ चीजों को हम पका कर खाते हैं. जैसे चावल, डाल, आलू और भिंडी. हम इन चीजों को कच्चा नहीं खा सकते. क्यूंकि हमारा पेट इसे कच्चा पचा नहीं सकता. इन्हें पकाने पर इनका स्वात बढ़ जाता है. और ये खाने लायक हो जाते हैं. लेकिन सबसी जरूरी बात, हम अपना खाना पकाते कैसे हैं? खाना पकाने के लिए सबसी जरूरी है चूलहा. क्यूंकि चूलहे पर हम अपना खाना बनाते हैं. तो आईए, देखते हैं, खाना पकाने के लिए हम कितने प्रकार के चूलहे इस्तमाल करते हैं? ये है मिट्टी का चूलहा. आम तोर पर हम इसे अपने गाउं में देखते हैं. इसमें लकडी और उपले की मदद से आग चलती है. और ये है गैस स्टोव. इसमें लपीजी गैस की मदद से आग चलती है. ये गैस हमारे घरों के सिलेंडर में होता है. इसे कहते हैं इलेक्ट्रिक चूलहा. जिसमें बिजली की मदद से गर्मी पैदा की चाती है और उस पर खाना पकता है. ये है कैरोसीन स्टोव. इसमें हम इस्तमाल करते हैं कैरोसीन ओइल. यानि मिट्टी का तेल. और ये है कोल स्टोव. यानि जिसमें कोईले का इस्तमाल होता है आग जलाने के लिए. और उस पर बनता है खाना. और आखिर में सोलर कूकर. इसमें सूरज की किर्णों से जो गर्मी मिलती है उसकी मदद से खाना पकता है. इस चूले को इस्तमाल करने से कोई प्रदूशन भी नहीं फैलता. तो ये सब ही अलग-अलग चूले थे जिन में आग जलाने के लिए अलग-अलग चीजों का इस्तमाल होता है.